Tool website create कर कर कैसे मनी मेक करना है आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, अगर आप एक tool website क्रिएट कर कर मनी मेक करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम आपका क्या होना चाहिए? सबसे पहले आपको रिसर्च करना है। आपको यहाँ पर एक ऐसा आइडिया फाइंड करना है जिसके ऊपर बहुत ही कम कंपटीशन हो और उसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक आए। अगर आप रिसर्च पार्ट नहीं करते हैं तो आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। अगर आप नॉर्मल टूल की वेबसाइट बनाते हैं, जैसे आप कैलकुलेटर की वेबसाइट बना रहे हैं, कोई भी इमेज क्रॉप हुआ, इमेज की वेबसाइट हुआ, किसी भी टाइप की वेबसाइट बना रहे हैं जो जिसके बारे में सभी लोग जानते हैं, अगर आप इस टाइप की वेबसाइट बना रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। क्योंकि अगर आप इस टाइप की वेबसाइट बनाएंगे तो वह वेबसाइट कभी भी Google पर रैंक नहीं करेगी, क्योंकि इसके ऊपर कंपटीशन होगा और कभी भी आपको ट्रैफिक नहीं मिलेगा। अगर आपको ट्रैफिक नहीं मिलेगा तो आप कैसे उससे अर्निंग कर पाएंगे? तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको रिसर्च पार्ट कंप्लीट करना है और एक ऐसा टॉपिक फाइंड करना है जिसके ऊपर बहुत ही कम कंपटीशन हो। अब क्वेश्चन आता है, आप कैसे रिसर्च स्टार्ट कर सकते हैं? अगर आपके पास कोई भी कीवर्ड रिसर्च का टूल है तो आप उसके माध्यम से रिसर्च स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको कीवर्ड रिसर्च टूल यूज़ करना नहीं आता है तो उस केस में आप यहाँ पर एआई tools का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर चैट जीपीटी का यूज़ करके यहाँ पर आपको आइडिया फाइंड कैसे करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको चैट जीपीटी के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसा आप चैट जीपीटी के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप से प्रॉम्प्ट टाइप करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप किया है, मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सा ऊपर जाऊँगा एंड यहाँ पर मैंने प्रॉम्प्ट टाइप किया था। मुझे यहाँ मैंने यहाँ पर लिखा है, आज के ट्रेंड को एनालाइज करते हुए इंटरनेट पर पड़े डाटा को समझकर हमें tool website का आइडिया दीजिए जिसके ऊपर बहुत ही कम कंपटीशन हो और अधिक से अधिक ट्रैफिक मिले। इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इंग्लिश के अंदर अपनी प्रॉम्प्ट टाइप कर दिया था। उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ है, चैट जीपीटी ने यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर दिया है और इंटरनेट के ऊपर जितना भी डाटा अवेलेबल है सभी को एनालाइज किया है और कुछ आइडियाज़ मुझे यहाँ पर बना कर दिए हैं। जैसे कि पहला आइडिया यहाँ पर इसने दिया है पीडीएफ टू पॉडकास्ट कन्वर्टर, पूरा इसका एनालिसिस भी यहाँ पर दे दिया है। इसने यहाँ पर बोला है पीडीएफ टू पॉडकास्ट कन्वर्टर क्या करता है, पीडीएफ या आर्टिकल्स वगैरह को रीड करता है और उसी के हिसाब से आपको यहाँ पर पॉडकास्ट के एपिसोड बना कर देता है, मीन्स आपको यहाँ पर ऑडियो क्रिएट कर कर देता है। अब ये हॉट क्यों है? हॉट हॉट इसलिए यहाँ पर ये क्योंकि आजकल ऑडियो कंजप्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है। लोग वीडियोस देखने से ज़्यादा ऑडियो कंजप्ट कर रहे हैं। मीन्स अगर आप इस टाइप की अपना tool website बनाएंगे, डेफिनेटली आपकी tool website के ऊपर मैक्सिमम ट्रैफिक आ सकता है।
यहाँ पर इसने डाटा बताया है, देखो यहाँ पर इसने डाटा बताया है कि हर साल पाँच lakh five eighty four million people podcast को लिसन करते हैं और अगले साल 2027 तक करीब six fifty one million people podcast को सुनेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप इस कंटेंट पर वर्क करेंगे डेफिनेटली आपको तगड़ा ट्रैफिक मिल सकता है। इसके मार्केट साइज़ की जानकारी भी यहाँ पर दी है और यहाँ पर इसने बताया ये, ये जो टूल है क्यों यहाँ पर इतना महत्वपूर्ण है उसकी जानकारी भी यहाँ पर इसने दी है। Traffic पोटेंशियल की जानकारी भी यहाँ पर इसने दी है। कह रहा है बहुत ही कम कंपटीशन है, अगर आप इस टाइप का टूल बनाते हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। उसके अलावा दूसरे टूल की जानकारी भी यहाँ पर दी है जिसका नाम क्या है, regional language grammar and transliteration suite. इस टाइप का टूल भी आप बना सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर लिंक्डइन प्रोफाइल या रिज्यूम एनहेंसर का एक एआई टूल बना सकते हैं। Niche e commerce price tracker for SMB इसका टूल बना सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर AI driven study plan generator for student इस टाइप का टूल भी आप यहाँ पर बना सकते हैं। उसके अलावा भी काफ़ी सारे टूल्स की जानकारी यहाँ पर दी है जिसको भी आप यहाँ पर एनालाइज कर सकते हैं और सभी सोर्स की जानकारी भी यहाँ पर दी है जिसका यूज जिसके थ्रू इसने यहाँ पर आपको पूरा डाटा बनाकर दिया है। अब मुझे यहाँ पर जो पहला टूल था ना पीडीएफ टू पॉडकास्ट कन्वर्टर, काफ़ी अच्छा टूल लगा है। अब इसी के लिए मैं यहाँ पर अपना पीडीएफ टू पॉडकास्ट कन्वर्टर का टूल बनाने वाला हूँ। तो उसके लिए मुझे यहाँ पर प्रॉम्प्ट की आवश्यकता होगी। तो प्रॉम्प्ट जनरेट करने के लिए मैंने यहाँ पर चैट जीपीटी का यूज़ किया है। तो मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिख दिया है, मुझे पहले वाला आइडिया पसंद आया है तो मुझे इसके ऊपर tool website बनाना है, तो इसके लिए मुझे यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिख कर दो और ऐसा प्रॉम्प्ट लिख कर देना है कि जो टूल यहाँ पर बने वो वर्किंग होना चाहिए। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर अपना प्रॉम्प्ट लिखा है एंड यहाँ पर इसने मेरी बात को एनालाइज की है एंड यहाँ पर इसने मुझे एक प्रॉम्प्ट लिख कर दे दिया। देखो यहाँ पर मुझे प्रॉम्प्ट लिख कर दिखा है ना, तो यहाँ पर इसने मुझे एक बेहतरीन सा प्रॉम्प्ट लिख कर दे दिया है। अब मैं इसको यहाँ पर कॉपी करूँगा। अब इस प्रॉम्प्ट का यूज़ कर कर मैं यहाँ पर एक tool website बनाने वाला हूँ। या तो आप चैट जीपीटी के माध्यम से ही अपनी tool website क्रिएट कर सकते हैं, पर मैं आपको यहाँ पर चैट जीपीटी रिकमेंड नहीं करूँगा। चैट जीपीटी से अगर आप यहाँ पर अपनी tool website क्रिएट करेंगे तो प्रोफेशनली यहाँ पर वर्क नहीं करती है, काफ़ी इसमें प्रॉब्लम नज़र आती है, तो मैं यहाँ पर इसका यूज़ नहीं करने वाला हूँ। तो मैं आपके साथ एक न्यू एआई टूल शेयर करने वाला हूँ जिसका यूज़ कर कर हम यहाँ पर अपनी tool website क्रिएट करेंगे, उसके आउटपुट्स मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। तो इस वेबसाइट का नाम है GenSpark AI। काफ़ी तगड़ा टूल है, काफ़ी तगड़ा यहाँ पर क्या ये एआई एजेंट है जो आपको यहाँ पर रियलिस्टिक रिजल्ट्स बनाकर देता है। काफ़ी तगड़ा टूल है। अगर आप इस टूल का यूज़ कर कर अपने यहाँ पर tool website या किसी भी टाइप की ऐप्स क्रिएट करते हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। बेनिफिट यहाँ पर ये है, काफ़ी रियलिस्टिक टूल आपको बना कर देता है। नुकसान यहाँ पर ये है कि आपको यहाँ पर क्रेडिट्स मिलते हैं। कहने का मतलब ये है कि आप पर डे में इस टूल को एक से लेकर दो बार यूज़ कर सकते हैं। मीन्स आप यहाँ पर दो से लेकर तीन प्रॉम्प्ट्स को ही यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर इनके पेड प्लान को परचेज करना पड़ेगा। मीन्स आप यहाँ पर पर डे के एक से लेकर दो टूल्स को बना सकते हैं। अगर आप सटीक प्रॉम्प्ट यहाँ पर देंगे तो एक से दो टूल तो आप यहाँ पर free में बना पाएंगे। रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं जो कि मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। तो सिंपली अब आपको इस टूल के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसा आप इस टूल के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको अपनी प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करना है, देन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब टूल यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पर कोड्स बना कर दे देगा। देखो आप यहाँ पर कितने बेहतरीन कोड्स इसने यहाँ पर बना कर दिए हैं। अब मैं इस कोड का प्रीव्यू यहाँ पर चेक कर लेता हूँ, तो मैं प्रीव्यू इसके ऊपर क्लिक करूँगा। इस टाइप से यहाँ पर इसने मुझे पूरी वेबसाइट बनाकर दी है। देखो कन्वर्जन भी यहाँ पर दिखाया है, क्या क्या कन्वर्जन मैंने यहाँ पर किया है। ऑलरेडी इस टूल को यूज़ कर चुका हूँ, इसलिए यहाँ पर मुझे थोड़ा बहुत डाटा नज़र आ रहा है, ठीक है ना। इस प्रकार से आप यहाँ पर पूरा अपना जो टूल है उसको बना सकते हैं। देखो यहाँ पर इसका कनेक्शन दिखा दिया है। अब इसको मैं आपको यूज़ करके भी दिखा देता हूँ कैसे इसको यूज़ करते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर चेंज फाइल इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ से आपको पीडीएफ डॉक्यूमेंट को चूज़ कर लेना है। यहाँ से आप अपनी लैंग्वेज वगैरह भी चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपको फीमेल की वॉइस रखना फीमेल रख सकते हैं, नहीं तो मेल वॉइस को चूज़ कर सकते हैं। स्पीच रेट, स्पीच रेट को भी आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। फिर कन्वर्ट टू पॉडकास्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यह आपकी पीडीएफ को एनालाइज करेगा और उस पीडीएफ को पॉडकास्ट के अंदर चेंज कर देगा। पूरा चैप्टर्स वगैरह बता दिया, सब कुछ यहाँ पर बता दिया। ओके, डाउनलोड का ऑप्शन नजर आएगा, जिसके माध्यम से आप अपनी पीडीएफ में इस पॉडकास्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपका जो भी आपने यहाँ पर अपना टूल क्रिएट किया है, अगर उसके अंदर आपको कोई भी कमी नज़र आ रही है तो उस कमी को भी आप यहाँ पर सोल्व कर सकते हैं। उसके लिए अगेन आपको यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट टाइप करना है और जो भी आपको टूल के अंदर कमी नज़र आ रही है उसको आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अगेन यहाँ पर कोड लिखना स्टार्ट कर देगा और टूल के अंदर जो भी कमी थी उसको रिमूव कर देगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, GenSpark AI के माध्यम से अपना टूल क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर Google AI Studio के माध्यम से भी टूल क्रिएट कर कर दिखाऊंगा, ताकि आप यहाँ पर दोनों के अंदर कंपैरिजन कर सकें किसने बेहतरीन टूल यहाँ पर बना कर दी है। देखो इसने कुछ इस प्रकार से यहाँ पर टूल बना कर दिए है। अब मैं यहाँ पर चेक करने वाला हूँ Google AI Studio आपको यहाँ पर कैसे रिजल्ट्स देता है। तो उसके लिए हम Google AI Studio के ऊपर जाएंगे और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। अब चैट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको जेमिनी 2.5 प्रो इसको चूज़ कर लेना है। अगेन आपको यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करना है, जो कि मैं ऑलरेडी यहाँ पर कर चुका हूँ। फिर रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर भी इसने मुझे कोड्स बना कर दे दिए हैं। अब मैं इस कोड को यहाँ पर क्या करूँगा, कॉपी करूँगा और चेक करूँगा किस टाइप का टूल मेरा यहाँ पर बनकर रेडी हुआ है और दोनों टूल के अंदर मैं यहाँ पर कंपैरिजन भी करूँगा। ओके, तो मैं बॉटम में जाता हूँ, यहाँ पर मेरा कोड मिल जाएगा मुझे। यहाँ से इस कोड को मैं कॉपी कर लूँगा, यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। अब कंट्रोल एस क्लिक, कंट्रोल के ऊपर क्लिक और सॉरी फाइल के ऊपर क्लिक करना है, सेव एस इसके ऊपर क्लिक करना है, डेस्कटॉप इसको चूज़ करेंगे। यहाँ पर हम टाइप कर देंगे index dot H T M L, then save इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको अपनी फाइल को यहाँ पर ओपन कर लेना है।
ओके, एक सेकेंड मैं इसको डोंट सेव कर देता हूँ। अपनी फाइल को यहाँ पर ओपन कर लेंगे और कुछ इस टाइप का जो टूल है मेरा यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। ओके, मैं चूज़ फाइल इसके ऊपर क्लिक करूँगा, पीडीएफ डॉक्यूमेंट इसके ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पर आप अपनी वॉइस को चूज़ कर सकते हैं। स्टार्ट कन्वर्जन इसके ऊपर क्लिक करेंगे और हमारी ऑडियो यहाँ पर जनरेट होनी स्टार्ट हो जाएगी। ये टूल यहाँ पर हमें किसने बना कर दिया है? Google AI स्टूडियो ने बना कर दिया है। अब आपकी यहाँ पर चॉइस है कि आप GenSpark वाले कोड्स को यूज़ करना चाहते हैं या फिर आप यहाँ पर Google AI स्टूडियो के कोड्स को यूज़ करना चाहते हैं। जिसको भी आप यूज़ करना चाहते हैं उसके माध्यम से आपको अपनी tool website को क्रिएट कर लेना। जैसे कि मैं यहाँ पर GenSpark वाला यूज़ करूँगा तो मैं कोड इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड मैं ऊपर जाऊँगा, यहाँ पर आपको कोड दिखाई देगा, यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लूँगा। अब मुझे इसको tool website के अंदर चेंज करना है। तो वेबसाइट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं ब्लॉगर का। तो सिंपली आपको ब्लॉगर के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अब आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, न्यू ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना ब्लॉग क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है थीम के ऊपर, देन इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, यहाँ से फर्स्ट जनरेशन को चूज़ कर लेना है। उसके बाद अगेन इसके ऊपर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर एडिट एच टी एम एल इसके ऊपर क्लिक करना है। जो पहले से कोड यहाँ पर लिखा हुआ है उसको आपको डिलीट कर देना है। अपने कोड को यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। देन यहाँ पर आपको आना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर अपने कोड्स को सेव कर दिए हैं। उसके बाद अगेन हम यहाँ पर क्लिक करेंगे एंड चेंज नेवबार इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसको हम यहाँ पर ऑफ कर देंगे इस तरीके से, ताकि हमें यहाँ पर दिक्कत ना दे। ओके, अब मैं व्यू ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड चेक करूँगा कि मेरा टूल कैसा दिखाई दे रहा है। तो मेरा टूल इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ओके, तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी tool website क्रिएट कर लिया है। वर्क कैसे करता है वो मैं आपको बता दिया है। सिंपली इसके ऊपर क्लिक करेंगे, पीडीएफ को यहाँ पर अपलोड कर देंगे, यहाँ पर वॉइस वगैरह चूज़ करेंगे, कन्वर्ट टू पॉडकास्ट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ओके, एंड यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ पर ये मेरा पूरा कंप्लीटली यहाँ पर क्या कर देगा, इसको ऑडियो में चेंज कर देगा। उसके बाद डाउनलोड इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो इस प्रकार से हमारा टूल यहाँ पर क्या करेगा, वर्क करेगा। ओके, तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर क्या कर लिया है, यहाँ पर मैंने अपना tool website क्रिएट कर लिया है। अब मुझे इस वेबसाइट को monetize करना है। तो monetize भी बहुत ही सिंपल तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर adsterra का यूज़ करने वाला हूँ, इसके माध्यम से अपनी tool website को monetize करने वाला हूँ। तो सिंपली adsterra के ऊपर जाएंगे, ऐड वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर वेबसाइट के एड्रेस को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे, कैटेगरी यहाँ पर चूज़ कर लेंगे, देन ऐड इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। आपकी वेबसाइट यहाँ पर ऐड हो जाएगी। जैसे ही आपकी वेबसाइट यहाँ पर ऐड हो जाए उसके बाद आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपने कोड को एक्टिवेट कर लेना है, गोट गेट कोड इसके ऊपर क्लिक करना है, कोड को कॉपी कर लेना है, फिर यहाँ पर क्लोज इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अगेन हम यहाँ पर आएंगे, देन उसके बाद अगेन आपको इसको ओपन कर लेना है, एडिट एचटीएमएल इसके ऊपर क्लिक कर कर आप इसको ओपन कर सकते हैं। अब आपको बॉटम में जाना है बिल्कुल ही, एंड यहाँ पर आपको स्क्रिप्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, है ना, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना इस तरीके से। यहाँ पर आपको अपने कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ सेकंड्स का वेट करना है और आपकी जो ऐड वगैरह है वो आपकी वेबसाइट पे दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। कुछ सेकंड का आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा और उसके बाद जो आपकी ऐड होगी वो आपको यहाँ पर दिखनी स्टार्ट हो जाएगी।
अभी तो यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है, बट कुछ सेकंड्स में आपकी ऐड यहाँ पर डिस्प्ले होनी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पर आपकी ऐड दिख रही है ना, इस प्रकार से आपकी ऐड यहाँ पर दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी tool website क्रिएट कर सकते हैं और उसको आप monetize कर सकते हैं। अब बात करते हैं प्रमोशन की, कि आप अपनी tool website के ऊपर इनिशियल Traffic कैसे लेके आएंगे। तो उस केस में आपको अपनी tool website को free के Traffic सोर्स के ऊपर प्रमोट करना है। जितना आप अपनी वेबसाइट को free के Traffic सोर्स के ऊपर प्रमोट करेंगे, उतनी आपकी वेबसाइट पर Traffic आएगा और उतनी आपके अर्निंग करने के चांसेस बढ़ जाएंगे और free के Traffic सोर्स मिल जाएंगे आपको हमारे चैनल के ऊपर। सिंपली आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट के ऊपर जाना है, free traffic के प्लेलिस्ट को देख लेना है, बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी जहां पर आपको बहुत सारे Traffic सोर्स की जानकारी मिल जाएगी। उनके ऊपर आपको अपनी वेबसाइट को शेयर करना है एंड वहां से आपको अर्निंग स्टार्ट कर लेना है। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कैसे आपको एक tool website क्रिएट करना है वो भी आपको समझ में होगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ओसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।